नमस्कार दोस्तों हर पक्षी से जुड़े कुछ न कुछ शुब और आशुब संकेत हैं ऐसे मैं आज हम आपको कोई से जुड़े कुछ भ्रहम और सच्चाही के बारे में बताएंगे शकुन शास्तर के आधार पर जानते हैं कि कब कोई का दिखना अगमाना जाता है अशुब और कब कोई का दिखना देता है धनलाब अगर सुभा को घर के सामने आपको कोई बोलता हुआ दिखाई दे तो इसे शुब माना जाता है मानते हैं कि घर में कोई महमान आने वाला है ये मान सम्मान और धन आगमन का संकेत भी होता है अगर आपकी पीछे की तरफ से आपको कोई की आवाज आए तो मानते हैं कि सारी समस्याय जल्द समाप्त होने वाली है चोच से भूमी खोते हुए कोई को देखना भी धनलाब का संकेत माना जाता है अगर किसी महिला के सिर पर कौई बैठ जाए तो यह उस महिला के पती पर संकट आने का संकेत माना जाता है वहीं अगर कौई बहुत तेज करकक्षता से चलाता हुआ नजर आए और पंखो को जोड़ जोड़ से फड़ फड़ाए तो ये अपशगुन माना जाता है आप रास्ते में जा रहे हैं और आपको पानी पीता हुआ कोवा दिख जाए तो ये आपको धनलाब होने का संकेत हो सकता है कारे में सफलता भी मिल सकती है इसी तरह से रोटी का टुकड़ा या खाने का तिनका चोँच में दबाए हुए कोवा नजर आए तो ये भी धनलाब का संकेत है अगर आपके घर पर अचानक कोई का जुंड आकर बहुत तेज आवाज में बोलने लगे तो ये अपशगुन होता है इसी तरह से अगर आपके घर की छत पर बहुत सारी चील आकर बैठ जाए तो ये घर के मुख्या पर संकट के संकेत है तो वहीं कोवा दाई तरफ से उड़कर बाई तरफ आ जाए और भोग ग्रहन करे तो यात्रा में सफलता मिलती है अन्यथा विपरीत फल मिलता है और यदि कोवा सामने से आकर भोग ग्रहन करे और पैर सिस्सर खुजलाए तो कार्रे सद्ध होता है कोवा नाज के धेर पर बैठा मिले तो धन लाब होता है और गाय के सिर पर बैठा मिले तो प्रियजन से भेट वारता होती है यदि कोवा धूल में लोट पोट होता दिखाई दे तो स्थान में वर्षा होती है अगर स्वपन में कोवा मिठाई खाता दिखाई दे तो ये समझना चाहिए कि कहीं से धन प्राप्त होने वाला है और अगर विवा के अवसर पर बाटी जाने वाली मिठाई में से कोवा मिठाई का दाना लेकर उड़ जाए तो समझना चाहिए कि उसे नववाहिता दमपत्ती को पुत्र रत्न की प्राप्ती होगी अगर आपको कोवा दिखाई दे तो समझ जाएं कि धनलाब होगा या फिर कोई वपत्ती सामने आ सकती है कुण्डली टीवी डेस्क से दिक्षा कुपता की रिपोर्ट इसी तरह की और भी जानकारी लेने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और नई वीडियो की नोटिफिकेशन के लिए बेल आइकॉन दबाएं अगर आप ये वीडियो फेस्बुक पर देख रहे हैं तो वीडियो को लाइक और शेयर करें साथ ही अपनी राए कॉमेंट बॉक्स में सरूर बताएं धन्यवाद